हम टॉपिक कर रहे हैं profit and loss appropriation account and partners capital account. तो हमने WORKSHEET नंबर 2 स्टार्ट कर दी थी। पिछले लेक्चर में WORKSHEET नंबर 2 के हमने 8 क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं पिछले लेक्चर्स में, और टोटल इस WORKSHEET में 16 क्वेश्चन है। तो आज हम शुरू करेंगे नाइन्थ नंबर क्वेश्चन से। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, रीमा और सीमा दो पार्टनर्स हैं और दोनों का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल है, यानी कि दोनों जो प्रॉफिट और लॉस को शेयर करेंगे वो बराबर बराबर करेंगे। और partnership डीड के मुताबिक दोनों पार्टनर्स को सैलरी मिलेगी 15,000 ईच, यानी कि 15,000 रुपये सैलरी रीमा को मिलेगी हर महीने और 15,000 रुपये सैलरी सीमा को मिलेगी हर महीने। तो पर मंथ दोनों को सैलरी मिलेगी। दूसरी कंडीशन है कि कैपिटल पे इंटरेस्ट देना है दोनों पार्टनर्स को 5% पर एनम। और तीसरी कंडीशन है कि drawings पे इंटरेस्ट चार्ज करना है दोनों पार्टनर से 10% पर एनम के अकॉर्डिंग। तो तीन कंडीशन है क्वेश्चन में। पहली कि दोनों को सैलरी देनी है पर मंथ 15,000, और दूसरी कैपिटल पे इंटरेस्ट देना है 5% के अकॉर्डिंग, और तीसरी कंडीशन है कि drawings पे इंटरेस्ट चार्ज करना है 10% पर एनम। और दोनों पार्टनर्स की कैपिटल दे रखी है 5 लाख ईच और drawings दे रखी है दोनों पार्टनर्स की 60,000 ईच। और firm ने यहाँ पे देखिए लॉस दे रखा है हमको 1 लाख का। तो देखिए लॉस के केस में कभी भी किसी पार्टनर को कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा और ना ही किसी पार्टनर को सैलरी दी जाएगी, चाहे वो partnership डीड में लिखा है तब भी हम पार्टनर को interestoncapital नहीं देंगे, सैलरी नहीं देंगे लॉस के केस में, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जरूर चार्ज किया जाएगा क्योंकि वो firm की इनकम है। तो profit and loss appropriation account यहाँ पे बनाने के लिए बोला है, लेकिन लॉस के केस में आप profit and loss account बनाएंगे, उसी में ट्रांजेक्शन लॉस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। profit and loss appropriation में लॉस को आप कभी ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। तो solution number 9, profit and loss account बनाएंगे for the year ended 31 March 2018। तो देखिए लॉस के केस में profit and loss appropriation नहीं बनाना है आपको, आप profit and loss account में ही शो करेंगे सारी ट्रांजैक्शन। और कैपिटल पे इंटरेस्ट बोला है देने के लिए, लेकिन हम यहाँ पे नहीं देंगे क्योंकि लॉस है। लॉस के केस में ना ही आप किसी पार्टनर को कैपिटल पे इंटरेस्ट देंगे, ना ही किसी पार्टनर को सैलरी देंगे, ना ही कमीशन देंगे। हाँ, इंटरेस्ट ऑन drawings जरूर चार्ज किया जाएगा पार्टनर से।
तो सबसे पहले लॉस को डेबिट साइड में ट्रांसफ़र कर दीजिए, टू नेट लॉस वन लाख, और सिर्फ drawings पे इंटरेस्ट चार्ज करेंगे क्योंकि लॉस के केस में interestoncapital और सैलरी नहीं देना है। drawings पे इंटरेस्ट कितना है, टेन परसेंट। तो यहाँ पे आप लिखेंगे इनकम है तो क्रेडिट साइड में ही शो करेंगे इसको, बाय interestondrawings, partner है रीमा और सीमा, यहाँ पे लिखेंगे रीमा's Capital Account और सीमा's Capital Account. तो देखिए interestondrawings कैलकुलेट करना पड़ेगा दोनों पार्टनर्स का। तो calculation of interestondrawings, तो देखिए दोनों की ड्राइंग सिक्सटी थाउजेंड ईच है, मतलब दोनों की साठ साठ हज़ार रुपये ड्राइंग्स है। पूरे साल भर में इन्होंने साठ साठ हज़ार रुपये ही निकाले, सिक्सटी सिक्सटी थाउजेंड, और रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट। तो जब भी आपको एनुअल, देखिए फॉर्मूला क्या होता है interestondrawings का, total drawings into rate upon hundred into average period upon twelve. तो देखिए यहाँ पे एनुअल drawings हमें दे रखी है सिक्सटी थाउजेंड और रेट ऑफ इंटरेस्ट drawings का है टेन परसेंट। तो जब भी आपको एनुअल drawings दे रखी हो, rate of interest per annum में हो, तो साथ में आप एवरेज ऑफ सिक्स मंथ्स के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करेंगे, तो सिक्स बाय ट्वेल्व आप जरूर लिखेंगे यहाँ पे हमेशा। तो इंटरेस्ट आ जाएगा तीन हज़ार रुपये। तो दोनों की ड्राइंग सेम है, टाइम पीरियड सेम है, तो इंटरेस्ट दोनों का सेम आएगा, तो बार बार कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। तीन हज़ार रुपये रीमा के सामने लिख दीजिए, तीन हज़ार रुपये सीमा, दोनों का इंटरेस्ट सेम आएगा। टोटल इंटरेस्ट हो गया सिक्स थाउजेंड। और बाकी जो प्रॉफिट बचेगा, सॉरी लॉस बचेगा, वो पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो वन लाख में से सिक्स थाउजेंड माइनस कीजिए तो डिविजिबल लॉस आएगा यहाँ पे नाइन्टी फोर थाउजेंड, और टोटल सेम कर दीजिए। तो लॉस को दोनों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो by loss transfer to Rima's capital account Seema's capital account. Equal ratio है इन दोनों का, बराबर बराबर, तो इसको टू, वन बाय टू कर दीजिए, हाफ कर दीजिए, तो आधा लॉस आएगा फोर्टी सेवन थाउजेंड रीमा के हिस्से में और फोर्टी सेवन थाउजेंड, अ, रीमा और सीमा दोनों में फोर्टी फोर्टी सेवन थाउजेंड आ जाएंगे। तो लॉस के केस में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आप profit and loss appropriation नहीं बनाएंगे और लॉस के केस में आप पार्टनर्स को capital पे इंटरेस्ट नहीं देंगे, सैलरी नहीं देंगे, कमीशन नहीं देंगे, सिर्फ interestondrawings चार्ज करेंगे, वो भी आप profit and loss account में शो करेंगे सारी एडजस्टमेंट्स, ठीक है। और drawings एनुअल दे रखी होंगी और rate of interest per annum में है, तो एवरेज ऑफ सिक्स मंथ्स आप यहाँ पे हमेशा एज्यूम करके चलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, तो दो पार्टनर्स हैं यहाँ पे, भानु और Pratap, profit sharing ratio equal है, दोनों की फिक्स्ड capital दे रखी है, तो सारी ट्रांजेक्शन करंट account से होंगे, यानी कि नाम के साथ आप करंट account जरूर लिखेंगे। और दोनों की capital दे रखी है आठ लाख और दस लाख रुपए, और दोनों पार्टनर्स की drawings दे रखी हैं फिफ्टी थाउजेंड और वन लाख, एनुअल drawings है, और drawings, अ, capital पे इंटरेस्ट चार्ज करना है। तो देखिए एक वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है चार्ज, तो देखिए चाहे लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, इस केस में आपको interestoncapital देना ही पड़ेगा, क्योंकि interestoncapital क्या बोला उसने, चार्ज। चार्ज का मतलब होता है चाहे firm को फ़ायदा हो चाहे नुकसान हो, पार्टनर्स को capital पे इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा, कंपलसरी हो जाता है। तो जहाँ पे चार्ज आइटम होती है उसको चार्ज आइटम्स को हम हमेशा profit and loss account में दिखाते हैं। ये firm के लिए फिक्स्ड कॉस्ट बन गई है, क्योंकि पार्टनर्स को interestoncapital कंपलसरी देना है यहाँ पे, चाहे firm को फ़ायदा हो चाहे नुकसान हो। तो जो फिक्स्ड कॉस्ट है firm की, जो चार्ज आइटम्स हैं उसको हम profit and loss account में दिखाते हैं। और drawings पे भी इंटरेस्ट चार्ज करना है टेन, अ, कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट। Capital पे इंटरेस्ट चार्ज करना है टेन परसेंट और drawings पे इंटरेस्ट चार्ज करना है फिफ्टीन परसेंट। नेट प्रॉफिट हमें दे रखा है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और appropriation account बनाने के लिए बोला है, लेकिन हम, मैंने आपको बताया जो भी चार्ज आइटम्स होती है उसके लिए हम क्या बनाते हैं, profit and loss account बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पे, अ, solution number tenth, profit and loss account बनाएंगे for the year ended thirty first March two thousand nineteen. तो देखिए interestoncapital चार्ज बोला है, इसलिए हम इसको profit and loss account में दिखाएंगे।
तो इस केस में चाहे firm को फ़ायदा हो चाहे नुकसान हो, interestoncapital देना ही पड़ेगा हमको। तो इसीलिए हम इसको APPROPRIATION में नहीं दिखाएंगे, profit and loss account में दिखाएंगे जी। तो सबसे पहले देखिए आप यहाँ पे जो प्रॉफिट दे रखा है उसको लिखेंगे हम profit and loss account में, by net profit 1,20,000, 1,20,000 का प्रॉफिट दे रखा है। और पार्टनर्स को कैपिटल पे इंटरेस्ट देना है, कितना परसेंट देना है, 10%। तो यहाँ पे लिखेंगे डेबिट साइड में to interestoncapital Bhanu's current account. देखिए सारी ट्रांजैक्शन करंट से होंगी क्योंकि कैपिटल फिक्स्ड है। और Pratap's current account 10% capital पे इंटरेस्ट देना है। तो देखिए, अ, भानु की कैपिटल है 8 लाख रुपए और 8 लाख रुपए का 10% होता है 80,000 रुपये। तो 80,000 भानु के सामने लिख दीजिए। और प्रताप की कैपिटल है आपकी 10 लाख रुपए, 10 लाख का 10% होता है 1 लाख रुपए, तो 1 लाख रुपए लिख दीजिए प्रताप के सामने। टोटल इंटरेस्ट हो गया यहाँ पे कैपिटल पे 1,80,000 रुपये। तो देखिए जहाँ पे चार्ज बोला है वहाँ पे आप profit and loss account में ही दिखाएंगे interestoncapital, और जितना भी बोला है कैलकुलेट करने के लिए वो टेन, यहाँ पे 10% बोला है तो 10% ही देंगे, चाहे firm को प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो। दूसरा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करने के लिए बोला है तो इंटरेस्ट ऑन drawings को क्रेडिट साइड में दिखाएंगे, by interestondrawings Bhanu's current account और प्रताप्स करंट अकाउंट। तो इंटरेस्ट ऑन drawings की कैलकुलेशन कर लेते हैं। Calculation of interestondrawings, तो देखिए फॉर्मूला सेम रहेगा, total drawings into rate upon 100 into average period upon 12। तो देखिए एनुअल drawings भानु की जो drawings दे रखी हैं वो है आपकी 50,000 एनुअल drawings और रेट ऑफ इंटरेस्ट है 15%। तो 50,000 टोटल drawings है और रेट ऑफ इंटरेस्ट है आपका 15%। और जब भी एनुअल drawings दे रखी हो, rate of interest per annum में हो, तो एवरेज ऑफ 6 मंथ्स जरूर लगाएंगे, सिक्स बाई ट्वेल्व। तो सॉल्व कीजिए इसको, 50,000 into 15% into six upon twelve, that is 3750।
तो इसी तरीके से आपने प्रताप का भी निकालना है। प्रताप, इसकी टोटल ड्राइंग्स आपको दे रखी है क्वेश्चन में one lakh, rate of interest same है फिफ्टीन परसेंट, और जब भी टोटल ड्राइंग्स दे रखी, एनुअल ड्राइंग्स दे रखी होंगी और rate of interest per annum में, तो साथ में सिक्स बाई ट्वेल्व जरूर लगाएंगे। तो सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। अब ये तो दोनों का ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट है, इसको आप क्रेडिट साइड में यहाँ पे लिख देंगे। थ्री सेवन फाइव ज़ीरो भानु का है और सेवेंटी फाइव हंड्रेड प्रताप का है। टोटल करेंगे सेवेंटी फाइव हंड्रेड और थ्री सेवन फाइव ज़ीरो, तो ये आएगा इलेवन थाउजेंड टू फिफ्टी। इतना लिखने के बाद अब देखिए हमने यहाँ पार्टनर्स को कैपिटल पे इंटरेस्ट भी दे दिया है, और सही कर लेते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पे कैपिटल पे इंटरेस्ट भी दे दिया है, ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट भी चार्ज कर दिया है हमने, और बाकी जो यहाँ पे लॉस आ रहा है देखिए, क्योंकि कैपिटल पे इंटरेस्ट जो है वो ज़्यादा है, डेबिट साइड का टोटल वन लाख एट्टी थाउजेंड आ रहा है, तो डिफरेंस देखेंगे वन लाख एट्टी थाउजेंड में से वन ट्वेंटी और इलेवन टू फिफ्टी माइनस कीजिए, तो इस बार क्रेडिट साइड में जो डिफरेंस आ रहा है वो डिविजिबल लॉस कहलाएगा, फोर्टी एट थाउजेंड सेवन फिफ्टी। इस लॉस को दोनों में पार्टनर्स में डिवाइड कर देंगे, तो by loss transfer to Bhanu's current account और प्रताप्स करंट अकाउंट। रेशो इनका सेम है इक्वल, तो वन रेशो वन में डिवाइड कर दीजिए, तो forty eight seven fifty into one by two, twenty four thousand three seventy five आ जाएगा भानु का लॉस, और प्रताप का भी सेम आएगा क्योंकि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो सेम है, और टोटल कर दीजिए वन लाख एट्टी थाउजेंड। इस तरीके से आपने यहाँ पे profit and loss account बनाना था, appropriation नहीं बनेगा लॉस के केस में, और जब भी चार्ज आइटम होंगी उसको आप profit and loss account में ही दिखाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है, दो पार्टनर्स हैं कमल और कपिल, और दोनों की फिक्स्ड कैपिटल दे रखी है पाँच लाख रुपए ईच, यानी कि कमल की भी कैपिटल पाँच लाख रुपए और कपिल की भी। और Kamal introduce further capital of one lakh on first October two thousand eighteen. Kamal ने एक लाख रुपए एडिशनल कैपिटल यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है एक अक्टूबर को, और कपिल ने एक लाख रुपए विड्रॉन किया है कैपिटल से सेम डेट पे एक अक्टूबर को, और कैपिटल पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है टेन परसेंट। ठीक है, तो एक पार्टनर ने, कमल ने एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस किया है और कपिल ने वन लाख का कैपिटल विड्रॉन किया है। अच्छा, और फर्म का नेट प्रॉफिट दे रखा है सिक्स लाख, और हमें जनरल एंट्रीज पास करनी है interestoncapital से रिलेटेड, और profit and loss appropriation account बनाना है। तो सबसे पहले इसमें मेन जो है कैपिटल का इंटरेस्ट जो कैलकुलेट करना है, पहले उसको सीखेंगे हम यहाँ पे कि किस तरीके से आपने कैलकुलेट करना है। तो solution number eleven, calculation of interestoncapital. तो सबसे पहले हम कमल के लिए कैलकुलेट करेंगे, फॉर कमल। तो देखिए कमल की कैपिटल कितनी थी, फर्स्ट अप्रैल इकतीस मार्च दो हज़ार अट्ठारह बोल दीजिए या फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड एटीन बोल दीजिए, एक ही बात है यहाँ पे, क्योंकि जो ईयर एंड हो रहा है इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को हो रहा है। तो फर्स्ट अप्रैल 2018 से लेके और 30 सितंबर 2018 तक, यानी कि इन छः महीनों में, इन सिक्स मंथ्स में जो कमल की कैपिटल थी वो पाँच लाख रुपए थी सिर्फ। ठीक है, तो पाँच लाख क्यों थी? क्योंकि उसने एक अक्टूबर को एक लाख रुपए और एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस किया। तो एक अक्टूबर से लेके और इकतीस मार्च 2019 तक अब उसकी कैपिटल इन बाकी के छः महीने कितनी रही है, सिक्स लाख, क्योंकि उसने एक लाख रुपए एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस किया है। तो देखिए कमल की कैपिटल फर्स्ट अप्रैल 2018 से लेके 30 सितंबर 2018 तक पाँच लाख रुपए थी। तो पाँच लाख रुपये टेन परसेंट इंटरेस्ट हमें कैलकुलेट करना है और सिर्फ छः महीने का ही इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि पाँच लाख जो उसकी कैपिटल है कमल की वो छः महीने ही रही है बिजनेस में। तो five lakh into ten percent into six by twelve, तो ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड।
छः महीने का इंटरेस्ट। अगले छः महीने अब एक लाख रुपए और एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस किया इसने, तो पहले कैपिटल पाँच थी तो अब कितनी हो जाएगी, छः लाख रुपए हो जाएगी। तो अगले छः महीनों में टेन परसेंट जो कैलकुलेट करेंगे वो सिक्स लाख पे करेंगे और छः महीने के लिए कैलकुलेट करेंगे, तो ये आ जाएगा आपका तीस हज़ार रुपये। तो देखिए दो स्टेप्स में हम कैपिटल पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे कमल का। एक अप्रैल 2018 से लेके 30 सितंबर 2018 तक कमल की कैपिटल पाँच लाख रुपए थी, तो पाँच लाख का दस परसेंट और छः महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस हज़ार रुपये। फिर एक अक्टूबर को कमल ने एक लाख रुपए और एडिशनल कैपिटल लगाई है, तो पहले पाँच थी अब छः लाख हो जाएगी, और एक अक्टूबर से इकतीस मार्च तक छः महीने उसकी कैपिटल छः लाख रुपए रही है, तो छः लाख पे टेन परसेंट और छः महीने का इंटरेस्ट देंगे तो कितना होगा, तीस हज़ार रुपये। तो टोटल इंटरेस्ट देखिए कमल का हो जाएगा यहाँ पे फिफ्टी फाइव थाउजेंड। देखिए एक बार आपको बता देते हैं किस तरीके से इंटरेस्ट कैलकुलेट किया। एक अप्रैल 2018 से लेके एक अक्टूबर 2018 तक जो कमल की कैपिटल है इन छः महीनों में सिर्फ पाँच लाख थी। उसके बाद एक अक्टूबर से लेके और 31 मार्च 2019 तक एक लाख रुपए और एडिशनल कैपिटल लेके आया तो इसकी कैपिटल हो गई छः लाख। तो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में इसकी कैपिटल छः लाख थी और पहले छः महीने में इसकी कैपिटल पाँच लाख थी। तो इसलिए हमने दो स्टेप्स में कैलकुलेट किया। पाँच लाख पे इंटरेस्ट कैलकुलेट किया टेन परसेंट छः महीने के लिए, तो इंटरेस्ट आया पच्चीस हज़ार रुपये। नेक्स्ट सिक्स मंथ्स उसकी कैपिटल छः लाख थी क्योंकि एक लाख रुपये और लेके आया एडिशनल कैपिटल, तो नेक्स्ट सिक्स लाख पे टेन परसेंट इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे छः महीने के लिए तो थर्टी थाउजेंड, टोटल इंटरेस्ट हो गया इसका फिफ्टी फाइव थाउजेंड। तो इसी तरीके से आपने कपिल का भी कैलकुलेट करना है। फॉर कपिल, तो देखिए इसकी कपिल की कैपिटल एक अप्रैल 2018 से 30 सितंबर 2018 तक इन छः महीनों में पाँच लाख रुपए थी।
और एक अक्टूबर 2018 से 31 मार्च 2019 तक अगले छः महीने कपिल की कैपिटल चार लाख रुपए हो गई, क्योंकि उसने एक लाख रुपए विड्रॉन किया है। ठीक है, तो इसका भी दो स्टेप्स में आप कैलकुलेट करेंगे। तो पाँच लाख पे जो इंटरेस्ट निकलेगा टेन परसेंट, वो छः महीने के लिए ही निकलेगा, क्योंकि छः महीने कपिल की कैपिटल पाँच लाख थी बिजनेस में, तो ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ही आएगा। और नेक्स्ट सिक्स मंथ्स, अब एक लाख रुपए विड्रॉन कर लिया, पहले पाँच थी कैपिटल, अब चार लाख रह जाएगी क्योंकि एक लाख रुपए विड्रॉन कर लिया, तो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स कपिल की कैपिटल चार लाख रुपए रही बिजनेस में, तो छः महीने का इंटरेस्ट निकलेगा चार लाख पे, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। टोटल करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो कमल का इंटरेस्ट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और कपिल का इंटरेस्ट है फोर्टी फाइव थाउजेंड। ठीक है, इस तरीके से आपने इंटरेस्ट कैलकुलेट करना था दोनों पार्टनर्स का। अच्छा, अब हम profit and loss appropriation account बना सकते हैं। तो यहाँ पे बनाएंगे profit and loss appropriation account for the year ended thirty first March two thousand nineteen. सिर्फ interestoncapital ही है और तो कोई आइटम यहाँ पे है नहीं। तो सबसे पहले जो प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में गिवन है उसको लिखेंगे by profit and loss account. छः लाख रुपए का प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में गिवन है, तो यहाँ पे कैपिटल पे इंटरेस्ट देना, तो यहाँ पे लिखेंगे टू interestoncapital. तो देखिए कैपिटल फिक्स तो नहीं है, हाँ फिक्स्ड है कैपिटल, तो कैपिटल फिक्स्ड होगी तो नाम के साथ करंट अकाउंट जरूर लिखेंगे यहाँ पे, कमल्स करंट अकाउंट और कपिल्स करंट अकाउंट। तो कमल का जो इंटरेस्ट था वो था हमारा कैपिटल पे फिफ्टी फाइव थाउजेंड और कपिल का हमने इंटरेस्ट कैलकुलेट किया था that is forty five thousand.
टोटल करेंगे तो ये आ जाएगा वन लाख। और कुछ नहीं था क्वेश्चन में, तो सिक्स लाख में से वन लाख माइनस करेंगे तो डिविजिबल प्रॉफिट आएगा फाइव लाख। इस प्रॉफिट को पार्टनर्स में डिवाइड कर देंगे to profit transfer to Kamal's current account, Kapil's current account. Profit sharing ratio देख लेते हैं क्या था। प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के बारे में कुछ नहीं बोला है, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो के बारे में कुछ नहीं अगर बोला है तो आप इसको इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, बराबर बराबर बांट देंगे। जब भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्वेश्चन में ना गिवन हो तो आप इसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वन रेशो वन में। तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा कमल में और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा कपिल में। टोटल कर दीजिए सिक्स लाख। तो इस तरीके से आपने ये APPROPRIATION ACCOUNT बनाना था। और यहाँ पे हमें interestoncapital से रिलेटेड जर्नल एंट्री पास करने के लिए बोला गया है, तो फॉर्मेट में नहीं बना रहा, आप फॉर्मेट पे बनाइएगा। मैं यहाँ पे आपको नॉर्मली पास करके बता देता हूँ। Journal entry interestoncapital को लेके, तो पहली एंट्री आएगी interestoncapital को लेके। अ, profit and loss appropriation में हमने डेबिट साइड में ट्रांसफ़र किया, तो profit and loss appropriation account debit to interestoncapital. Profit and loss appropriation के डेबिट साइड में दिखाना है तो एक लाख रुपए टोटल इंटरेस्ट है कैपिटल का, उसको आप दिखा दीजिए। और दूसरा नरेशन जरूर लिख दीजिएगा यहाँ पे, being interestoncapital debited to profit and loss appropriation account. और सेकंड आपने फॉर्मेट में बनाना है बेटा ये सारा ना। दूसरा देखिए, अ, जो इंटरेस्ट था वो हमने पार्टनर्स के करंट अकाउंट में क्रेडिट साइड में ट्रांसफ़र करना है करंट अकाउंट में, तो इसलिए लिखेंगे interestoncapital account debit to Kamal's current account to Kapil's current account. तो देखिए कमल का जो इंटरेस्ट है वो पचपन हज़ार था, फिफ्टी फाइव थाउजेंड, और फोर्टी फाइव थाउजेंड कपिल का था। टोटल वन लाख इंटरेस्ट दोनों के खाते में क्रेडिट कर दिया जाएगा। इस तरीके से आपने interestoncapital से रिलेटेड दो एंट्रीज पास करनी है, पहली profit and loss appropriation में डेबिट साइड में ट्रांसफ़र करने की और दूसरा दोनों पार्टनर्स के खाते में क्रेडिट में ट्रांसफ़र करने की, दोनों के करंट अकाउंट में क्रेडिट साइड में ट्रांसफ़र करने की। तो नरेशन भी लिख ली-, लिख लीजिएगा, being interestoncapital credited to partnerscurrentaccount. ठीक है, इस तरीके से आपने ये क्वेश्चन करना था। तो अब इसके बाद देखिए इसमें कुछ नहीं था, सिर्फ इंटरेस्ट की कैलकुलेशन थी, इसी के लिए हमने इंटरेस्ट की कैलकुलेशन सीखने के लिए ये क्वेश्चन किया, बाकी सब नॉर्मल था इसमें। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए अब। देखिए यहाँ पे, अ, फर्स्ट अप्रैल 2013 को जय और विजय दो पार्टनर्स हैं, उन्होंने partnership में एंटर किया और supplying laboratory equipment to the government school situated in the remote backward areas. तो इन्होंने जो partnership बिजनेस स्टार्ट किया है वो लेबोरेटरी के जो इक्विपमेंट्स हैं वो गवर्नमेंट स्कूल्स को रिमोट एरिया में, बैकवर्ड एरियाज़ में सप्लाई करने का काम इन्होंने शुरू किया है। और दोनों ने capital कंट्रीब्यूट की है। जय की capital अस्सी हज़ार रुपये है और विजय की capital पचास हज़ार रुपये है। और प्रॉफिट और लॉस को वो थ्री रेशो टू में यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ठीक है, टोटल प्रॉफिट को पाँच हिस्सों में बांटेंगे, जिसमें से तीन हिस्से जय रखेगा, दो हिस्से विजय रखेगा। उसके बाद यहाँ पे partnership डीड के मुताबिक capital पे इंटरेस्ट देना है दोनों पार्टनर्स को नाइन परसेंट और during the year firm earn profit of seventy eight hundred, firm ने सेवेंटी एट हंड्रेड प्रॉफिट कमाया है, तो हमें इसका कैलकुलेशन दिखाना है और profit and loss appropriation account बनाना है दोनों पार्टनर्स का इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह को। तो ठीक है, यहाँ पे देखिए सिर्फ capital पे इंटरेस्ट देना है, तो solution number twelve, profit and loss appropriation account for the year ended thirty first March two thousand fourteen. Format बनाएंगे। देखिए अगर लॉस होता तो लॉस के केस में तो interestoncapital हम नहीं देते हैं। हाँ, अगर क्वेश्चन में चार्ज लिखा हुआ है interestoncapital के लिए तो, तो हम profit and loss account में दे देंगे उसको जितना भी बनता है। लेकिन अगर लॉस होता तो लॉस के केस में interestoncapital नहीं दिया जाता कभी भी। और इस क्वेश्चन में एक नई चीज़ हम सीखेंगे।
इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार पूछा जाता है बोर्ड्स में। तो देखिए प्रॉफिट तो हमें दे रखा है क्वेश्चन में, देखिए प्रॉफिट कितना दे रखा है यहाँ पे, सेवेंटी एट हंड्रेड का प्रॉफिट हमें दे रखा है। तो यहाँ पे क्रेडिट साइड में प्रॉफिट ट्रांसफ़र करेंगे तो by profit and loss account seventy eight hundred profit हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो क्या जो interestoncapital है उसकी कैलकुलेशन करते हैं। Calculation of interestoncapital, जय और विजय दोनों की कैपिटल पे इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाएगा। कितना परसेंट इंटरेस्ट देना है, नाइन परसेंट पर एनम के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट देना है और दोनों की कैपिटल है अस्सी हज़ार और पचास हज़ार। तो जय की कैपिटल है अस्सी हज़ार और विजय की कैपिटल है पचास हज़ार। वो चेक कर लेते हैं, एट्टी थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड और नाइन परसेंट इंटरेस्ट देना है। तो नाइन परसेंट कैलकुलेट करेंगे पूरे ईयर का, तो सेवेंटी टू हंड्रेड इंटरेस्ट बनता है जय का और फोर्टी फाइव हंड्रेड बनता है विजय का। तो टोटल कीजिएगा तो seventy two hundred plus forty five hundred, तो ये तो ग्यारह हज़ार सात सौ हो रहा है टोटल इंटरेस्ट। तो इस केस में देखिए प्रॉफिट तो सेवेंटी एट हंड्रेड है, प्रॉफिट हमारे पास कम है और interestoncapital देना है ज़्यादा। देखिए प्रॉफिट हमारे पास कम है लेकिन interestoncapital देना है ज़्यादा। अगर तो चार्ज वाला केस होता है कि देना ही देना है पार्टनर्स को, कंपलसरी है, तो, तो हम नहीं देखते, सीधा बाकी लॉस हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं बोला है। तो इस केस में ध्यान से सुनिएगा इसको, जब भी प्रॉफिट्स कम होंगे interestoncapital से, देखिए प्रॉफिट यहाँ पे कितना है सेवेंटी एट हंड्रेड और interestoncapital कितना है ग्यारह सात सौ। तो जब भी आपका प्रॉफिट interestoncapital से कम होगा तो इस केस में, तो देखिए यहाँ पे लिख भी देते हैं, जब भी प्रॉफिट interestoncapital से कम होगा तो इस केस में प्रॉफिट को interestoncapital की रेशो में डिवाइड कर देंगे। तो देखिए जब भी प्रॉफिट हमारा कम होगा, जब भी प्रॉफिट हमारा कम होगा interestoncapital से, तो इस केस में हम प्रॉफिट को ही interestoncapital की रेशो में डिवाइड कर देंगे। तो देखिए, अ, interestoncapital का रेशो सीखना पड़ेगा कि किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे interestoncapital ratio, तो देखिए, अ, यहाँ पे जय जो है और दूसरा है विजय। जय का इंटरेस्ट देखिए कितना था कैपिटल पे, 7200, और विजय का इंटरेस्ट था 4500। तो इसका अगर रेशो बनाएंगे, देखिए interestoncapital दोनों का लिखिए और इसका रेशो बनाइए, देखिए, अ, दो जीरो दोनों में से कट जाएंगे, तो रेशो बनाना है 72 और 45 में, और छोटा करेंगे तो 3 के टेबल से कट जाएगा, अ, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, और थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, और कटेगा 3 के टेबल से, तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो ये आपका interestoncapital का रेशो आ गया, यानी कि जो भी हमने interestoncapital calculate किया था उसका आप रेशो बना दीजिए। तो प्रॉफिट जब भी आपका कम होगा interestoncapital से, जब भी आपका प्रॉफिट कम होगा interestoncapital से, तो आप प्रॉफिट को interestoncapital की रेशो में बांट देंगे, जो कि एट रेशो फाइव आ रहा है इस क्वेश्चन में। तो यहाँ पे आप लिखेंगे 7800 को ही हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे to profit transfer to capital, देखिए फिक्स तो नहीं है, नहीं, profit transfer to Jay's capital account और विजय's कैपिटल अकाउंट। इस 7800 के प्रॉफिट को हमने interestoncapital की रेशो में बांटना है, और interestoncapital का रेशो कितना निकाला है हमने, एट रेशो फाइव। तो एट रेशो फाइव में डिवाइड कर दीजिए, तो 8 और 5 13 होते हैं, तो 13 हिस्सों में बांटिए 7800 को, और 8 हिस्से जय को मिलेंगे और 5 हिस्से विजय को। तो 7800 इंटू एट अपॉन थर्टीन, तो जय के हिस्से में आएगा 4800, और 7800 इंटू फाइव अपॉन थर्टीन विजय के हिस्से में आएगा 3000 रुपये। टोटल करोगे तो 7800 आएगा, और टोटल भी यहाँ पे 7800 लिख दीजिए।
इस तरीके से आपने ये क्वेश्चन करना था और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है ये। तो इसमें देखिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर तो चार्ज बोला है interestoncapital तब तो आप पूरा देंगे interestoncapital जितना भी बनता है, और अगर लॉस हुआ क्वेश्चन में तो लॉस के केस में आप interestoncapital नहीं देंगे पार्टनर्स को। और अगर प्रॉफिट कम है interestoncapital से तो आप प्रॉफिट को interestoncapital की रेशियो में डिवाइड कर देंगे दोनों पार्टनर्स में। तो यहाँ पे आप ऐसा भी लिख सकते हैं टू interestoncapital जय और विजय भी लिख सकते हैं और प्रॉफिट ट्रांसफर्ड के नाम से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। देखिए तीन पार्टनर्स हैं ए बी सी और तीनों का रेशो दे रखा है two ratio two ratio one, यानी कि टोटल प्रॉफिट को पांच हिस्सों में बांटेंगे, दो हिस्से ए रखेगा, दो हिस्से बी रखेगा, एक हिस्सा सी रखेगा। A is entitled to commission of ten percent on net profit. A को हमने कमीशन देना है दस परसेंट नेट प्रॉफिट पे और नेट प्रॉफिट हमें दे रखा है एक लाख दस हज़ार रुपये। तो ये तो बहुत ईजी है, यहाँ पे सीधा सीधा लिख दीजिए एज कमीशन। और मैंने आपको बताया था दो केसेस होते हैं पिछले लेक्चर में, एक बिफोर चार्जिंग और आफ्टर चार्जिंग। तो यहाँ पे कुछ नहीं बोला है तो हम यहाँ पे क्या एज्यूम करके चलेंगे बिफोर चार्जिंग। तो इसमें फॉर्मूला सिंपल है, net profit into rate upon hundred plus rate, sorry rate upon hundred only. After charging होता तो हंड्रेड प्लस रेट करते हैं। तो नेट प्रॉफिट दे रखा है एक लाख दस हज़ार और इसका टेन परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो इस तरीके से आपने सिर्फ कमीशन निकालना था, वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर, तो देखिए एक्स वाई जेड तीन पार्टनर्स हैं, तीनों का जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल है। partnership डीड के मुताबिक जेड को कमीशन देना है टेन परसेंट नेट प्रॉफिट पे, लेकिन देखिए क्या लिखा हुआ है, आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन, यानी कि आफ्टर चार्जिंग का केस है। और हमें यहाँ पे नेट प्रॉफिट दे रखा है दो लाख बीस हज़ार रुपये और जेड का कमीशन हमें कैलकुलेट करना है। तो देखिए यहाँ पे आफ्टर चार्जिंग का केस है तो बहुत इजी है, यहाँ पे सिर्फ फॉर्मूला आपको याद रखना है। सोल्यूशन नंबर है हमारा फोर्टीन।
जेड्स कमीशन, और कौन सा केस है यहाँ पे, आफ्टर चार्जिंग। उसने बोला कि आफ्टर चार्जिंग कमीशन, कमीशन को चार्ज करने के बाद, तो आफ्टर चार्जिंग के केस में आप फॉर्मूला लिखेंगे net profit into rate upon hundred plus rate. तो नेट प्रॉफिट आपको क्वेश्चन में गिवन है, देखिए कितना, दो लाख बीस हज़ार रुपये इंटू रेट है कमीशन का ten percent upon hundred plus ten. तो सॉल्व करेंगे दो लाख बीस हज़ार into ten upon one ten, तो सॉल्व कीजिएगा तो दो लाख बीस हज़ार into ten upon one ten, तो ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी थाउजेंड। सिर्फ आपको फॉर्मूला ध्यान में रखना है और कंडीशन ध्यान में रखनी है कि कौन सा केस है। अगर बिफोर चार्जिंग होगा तो नॉर्मल फॉर्मूला होगा net profit into rate upon hundred, और आफ्टर चार्जिंग बोला है तो net profit into rate upon hundred plus rate. तो ये तो काफ़ी इजी था। अब देखिए नेक्स्ट जो है फिफ्टीन, चार पार्टनर्स हैं, चारों का रेशो दे रखा है फोर थ्री टू वन, यानी कि टोटल प्रॉफिट को चार तीन सात दो नौ और एक दस, टोटल प्रॉफिट को दस हिस्सों में बांटेंगे, जिसमें से चार हिस्से ए रखेगा, तीन हिस्से बी रखेगा और दो हिस्से सी और एक हिस्सा डी रखेगा। इन्होंने प्रॉफिट कमाया चारों ने मिलकर एक लाख अस्सी हज़ार रुपये इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह को। partnership डीड के मुताबिक दे आर टू चार्ज, देखिए यहाँ पे चार्ज आ गया ना, तो चार्ज का मतलब है देना ही देना है, ठीक है। Charge commission at the rate twenty percent of the profit, जितना भी प्रॉफिट होगा उसका ट्वेंटी परसेंट हमने कमीशन देना है टोटल, और आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन, और कंडीशन क्या है, केस कौन सा है, आफ्टर चार्जिंग, और जो कमीशन होगा उसको इस रेशो में वो डिवाइड करेंगे, दो तीन पाँच और पाँच दस, तो टोटल जो कमीशन आएगा उसको कमीशन को दस हिस्सों में बांटना है, जिसमें से दो हिस्से ए को मिलेंगे, तीन हिस्से बी को, दो हिस्से सी को और तीन हिस्से डी को। तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन करके बताना है। तो सबसे पहले तो हम कमीशन यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं, मेन यहाँ पे कमीशन का कैलकुलेशन है। तो solution number fifteen, total commission calculate कर लेते हैं पहले। और कौन सा केस है ये, यहाँ पे क्या लिखा था, आफ्टर चार्जिंग। तो आफ्टर चार्जिंग में फॉर्मूला आपको पता है, net profit into rate upon hundred plus rate. तो नेट प्रॉफिट देखिए कितना है क्वेश्चन में, वन लाख एट्टी थाउजेंड और कमीशन का परसेंटेज हमें दे रखा है ट्वेंटी परसेंट और आफ्टर चार्जिंग है तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी कीजिएगा। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे इसको, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी तो one lakh eighty thousand into twenty upon one twenty, तो टोटल कमीशन आ जाएगा आपके पास one lakh eighty thousand into twenty upon one twenty, thirty thousand आपका कमीशन आ जाएगा। ये आपका टोटल कमीशन आया है। इस टोटल कमीशन को चारों पार्टनर्स में बांटना है, हमने डिवाइड करना है पहले किस रेशो में, टू थ्री टू थ्री में, तो उसको बांट दीजिए two ratio three ratio two ratio three में, ठीक है, टू थ्री टू थ्री, ठीक है। तो A's share in commission, total commission आया थर्टी थाउजेंड, इसका टू बाय टेन ए को मिलेगा, ए के हिस्से में आएगा छः हज़ार रुपये। B's share in commission thirty thousand into two by sorry three by ten, B के हिस्से में आएगा नौ हज़ार रुपये। देखिए प्रॉफिट शेयरिंग रेशो अलग है, यहाँ कमीशन का रेशो अलग दे रखा है कि कमीशन को किस रेशो में बांटना है। फिर C's share in commission thirty thousand into two by ten six thousand, और D's share in commission thirty thousand into three by ten nine thousand. तो देखिए टोटल कमीशन हमने जो कैलकुलेट किया वो तीस हज़ार रुपये था, आफ्टर चार्जिंग वाला केस था, और ए के हिस्से में छः हज़ार रुपये आएंगे, बी के हिस्से में नौ हज़ार रुपये, सी के हिस्से में छः और डी के हिस्से में नौ हज़ार रुपये। ये कमीशन आ गया। तो अब हम बनाएंगे profit and loss appropriation account. देखिए ईयर एंडेड कौन सा दे रखा है यहाँ पे, इकतीस मार्च दो हज़ार अट्ठारह। For the year ended thirty first March two thousand eighteen.
तो सबसे पहले आप यहाँ पे प्रॉफिट ट्रांसफ़र करेंगे by profit and loss account, और हमें क्वेश्चन में जो प्रॉफिट गिवन है वो है वन लाख एट्टी थाउजेंड। उसके बाद जो कमीशन दिया है हमने पार्टनर्स को, यहाँ पे लिखेंगे to commission A's capital account, B's capital account, C's capital account और डीज कैपिटल अकाउंट। चारों पार्टनर को कमीशन दिया जाएगा। देखिए कैपिटल फिक्स तो नहीं है, नहीं, अगर कैपिटल फिक्स्ड होती तो हम यहाँ पे करंट अकाउंट लिखते ना। तो देखिए कमीशन कितना कितना आया था, ए का छः हज़ार रुपये था, बी का नौ हज़ार, सी का छः और नौ। सिक्स थाउजेंड ए का कमीशन है, नौ हज़ार बी का कमीशन है, छः हज़ार सी का और नौ हज़ार डी का। टोटल करेंगे तो थर्टी थाउजेंड ही होगा। और बाकी जो प्रॉफिट बचेगा वो पार्टनर्स में हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। One lakh eighty thousand total profit था, इसमें से थर्टी थाउजेंड माइनस कर दीजिए तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आएगा। उसको तीनों पार्टनर्स में बांट देंगे, टू प्रॉफ चारों पार्टनर्स में, to profit transfer to A's capital account, B, C और डी। अब देखिए यहाँ पे आपको चारों पार्टनर्स में बांटना है, लेकिन, अ, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो देख लीजिए क्या था, वो तो कमीशन का रेशियो था जिसमें हमने ये बांटा था। Profit sharing ratio four three two one है। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, फोर थ्री टू वन। <coughs> तो फोर थ्री टू वन में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो one lakh fifty thousand into four by ten, तो साठ हज़ार रुपये आएगा ए के हिस्से में, three by ten forty five thousand आएगा बी के हिस्से में, और फिर one lakh fifty into two by ten thirty thousand C में आएगा, और one lakh fifty thousand into one by ten fifteen thousand D में आएगा, और टोटल सेम कर दीजिए वन लाख एट्टी थाउजेंड।
तो इस तरीके से आपने अप्रोप्रिएशन बनाना था यहाँ पे। सिर्फ यहाँ पे मेन कमीशन का पॉइंट था और बाकी जो प्रॉफिट बचा उसको कमीशन टोटल कैलकुलेट करके, आफ्टर चार्जिंग वाला केस था, कमीशन टोटल कैलकुलेट करके चारों पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करना था। रेशो दे रखा था हमें क्वेश्चन में कि किस रेशो में कमीशन बांटना है, और फिर उसके बाद जो प्रॉफिट रिमेनिंग बचेगा उसको बांटने का रेशो अलग था इनका, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन है अब इस worksheet का हमारा 16। देखिए क्वेश्चन नंबर 16 में एक्स और वाई दो पार्टनर्स हैं और एक्स को सैलरी दी जाएगी दस हज़ार रुपये हर महीने और कमीशन 10% दिया जाएगा नेट प्रॉफिट पे, after charge, after partner salary but beforechargingcommission। देखिए एक्स को दस हज़ार रुपये सैलरी देनी है हर महीने और कमीशन देना है 10%, लेकिन किस प्रॉफिट पे देना है, आफ्टर पार्टनर सैलरी, यानी कि पार्टनर्स को सैलरी देने के बाद। और लेकिन केस कौन सा है, देखिए मेन यहाँ पे केस पे ध्यान देना है आपने कि केस कौन सा है इसका। इसका केस है बिफोर चार्जिंग सच कमीशन, ठीक है। तो इसका तो नॉर्मल फार्मूला लगेगा, लेकिन सैलरी को डिडक्ट करना पड़ेगा पहले प्रॉफिट में से। और Y is entitled to salary of 25,000 per annum, पूरे साल भर की सैलरी देनी है वाई को पच्चीस हज़ार रुपये। और वाई का जो कमीशन है वो 10% है, कैसे देना है, after charging all commissions and partner salary. तो इसके केस पे ध्यान दीजिए क्या लिखा हुआ है, आफ्टर चार्जिंग ऑल कमीशंस। तो वाई का जो कमीशन निकालना है आफ्टर चार्जिंग वाले केस से निकालेंगे, और, अ, एक्स का जो कमीशन है वो बिफोर चार्जिंग वाले केस से होगा। और नेट प्रॉफिट हमें दे रखा है सैलरी और कमीशन से पहले का 4,20,000, हमें डिस्ट्रीब्यूशन करके दिखाना है प्रॉफिट का। तो सबसे पहले देखिए हम यहाँ पे profit and loss appropriation account बना लेते हैं। Solution number 16, profit and loss appropriation account for the year ended 31st March 2019।
सबसे पहले देखिए यहाँ पे प्रॉफिट ट्रांसफ़र करेंगे तो by profit and loss account, profit हमें दे रखा है देखिए चार लाख बीस हज़ार रुपये का। सबसे पहले तो दोनों पार्टनर्स को सैलरी दे दीजिए, यहाँ पे लिखेंगे टू सैलरी अकाउंट और क्या क्या नाम है, एक्स और वाई, कैपिटल फिक्स नहीं कुछ नहीं बोला तो Capital Account ही लिखेंगे, तो एक्स Capital Account और Y is Capital Account. X की सैलरी देखिए कितनी है, दस हज़ार रुपये हर महीने, तो इंटू ट्वेल्व कर देंगे तो पूरे साल भर की सैलरी हो जाएगी इसकी एक लाख बीस हज़ार। और वाई की जो सैलरी है, और वाई की सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये पर एनम पूरे साल भर की है, तो टोटल सैलरी देखेंगे यहाँ पे one lakh forty five thousand हो जाएगी। एक्स की सैलरी दस हज़ार रुपये हर महीने की थी, तो पूरे साल भर का हम अप्रोप्रिएशन बना रहे हैं, पूरे ईयर का बना रहे हैं, तो पूरे साल भर की सैलरी होगी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, दस हज़ार पर मंथ है तो पूरे साल की एक लाख बीस हज़ार हो जाएगी एक्स की सैलरी, और वाई की पूरे साल भर की सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये दे रखी है, टोटल करेंगे तो one lakh forty five thousand आ जाएगा। अच्छा, सबसे पहले देखिए हमने किसको कमीशन देना है, इसके बाद एक्स को सेल लिखा था ना, नेट प्रॉफिट में से आफ्टर पार्टनर सैलरी, पार्टनर्स को सैलरी देने के बाद जो कमी, जो प्रॉफिट बचेगा उस पर हमें कमीशन देना है एक्स को। तो यहाँ पे लिखेंगे to X Capital Account bracket में कमीशन। तो देखिए नेट प्रॉफिट था हमारा कितना, चलो इसको हम यहाँ पे वर्किंग नोट्स में कैलकुलेट कर लेते हैं। Calculation of, calculation of commission <coughs> for X, mister X के लिए कैलकुलेट करेंगे तो इसका कौन सा केस है, बिफोर चार्जिंग। तो अभी इसको देखिए, नेट प्रॉफिट देखिए कितना था क्वेश्चन में, जो भी नेट प्रॉफिट होगा उसमें से एक्स की सैलरी और वाई की सैलरी दोनों की सैलरी माइनस करनी है। तो नेट प्रॉफिट था हमारा चार लाख बीस हज़ार रुपये और एक्स की सैलरी है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, और वाई की सैलरी है पच्चीस हज़ार रुपये। दोनों की सैलरी माइनस करने के बाद जो प्रॉफिट आएगा four lakh twenty thousand minus one lakh twenty minus पच्चीस हज़ार, तो आफ्टर सैलरी प्रॉफिट होगा two lakh seventy five thousand. तो उसने क्वेश्चन में देखिए यही बोला है कि पार्टनर को सैलरी देने के बाद एक्स को कमीशन देना है टेन परसेंट नेट प्रॉफिट पे, लेकिन पार्टनर्स को सैलरी देने के बाद और बिफोर चार्जिंग कमीशन। तो यहाँ पे एक्स कमीशन अगर कैलकुलेट करेंगे हम तो फॉर्मूला होगा बिफोर चार्जिंग, फॉर्मूला होगा बिफोर चार्जिंग का net profit into rate upon hundred. तो देखिए नेट प्रॉफिट कौन से वाला लेंगे, जो सैलरी देने के बाद बचा है, यानी कि दोनों को सैलरी देने के बाद जो प्रॉफिट बचा two lakh seventy five thousand. तो यहाँ पे लिखेंगे two lakh seventy five thousand into ten percent commission है तो टेन अपॉन हंड्रेड, सत्ताईस हज़ार रुपये, सत्ताईस पाँच सौ इसका कमीशन आ जाएगा एक्स का। ठीक है, सैलरी देने के बाद जो भी कमीशन, जो भी प्रॉफिट बचा उस पर हम टेन परसेंट कमीशन देंगे। और बिफोर चार्जिंग है तो बिफोर चार्जिंग में नॉर्मल फॉर्मूला रहता है net profit into rate upon hundred. Net profit salary के बाद इतना बचा था टू लैख सेवेंटी फाइव, इसका टेन परसेंट सत्ताईस पाँच सौ एक्स का कमीशन आ जाएगा। तो आप यहाँ पे एक ही बार यहाँ पे लिख दीजिए टू कमीशन अकाउंट और एक्स कैपिटल अकाउंट, एक्स का कमीशन है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ। ठीक है, <clears throat> इसी तरीके से वाई का कमीशन भी कैलकुलेट करेंगे हम। फॉर वाई, लेकिन जो वाई का कमीशन निकालना है उसने बोला प्रॉफिट में से सैलरी तो माइनस करनी ही करनी है और ऑल कमीशंस भी माइनस करना है। देखिए क्या लिखा हुआ है, commission ten percent on net profit after charging all commission and partner salary. Partner को सैलरी देनी है और सारे कमीशंस भी माइनस करने हैं। तो देखिए नेट प्रॉफिट में से सैलरी माइनस करनी है, टोटल सैलरी, और कमीशंस माइनस करने हैं। हमें तो सिर्फ एक्स का कमीशन पता है तो एक्स का कमीशन ही माइनस करेंगे। वाई का कमीशन तो अभी कैलकुलेट करना है तो वो तो डिडक्ट नहीं होगा। तो इसका मतलब ये वाई का कमीशन कैलकुलेट नहीं किया हमने और फिर भी कह रहा है कि वाई का कमीशन माइनस करने के बाद, यानी कि देखिए अभी हमने एक्स का ही कमीशन कैलकुलेट किया है, उसने बोला कि नेट प्रॉफिट में से सैलरी तो माइनस करना ही करना है और जितने भी कमीशंस हैं वो भी माइनस करना है। तो हमें तो सिर्फ एक्स का कमीशन पता है, वाई का कमीशन तो हम अभी कैलकुलेट कर ही रहे हैं। तो वाई का कमीशन कैलकुलेट करने के बाद जो प्रॉफिट बचेगा उस पर निकालना है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब ये आफ्टर चार्जिंग का केस है। तो नेट प्रॉफिट आपको दे रखा है देखिए कितना, फोर लैख ट्वेंटी थाउजेंड इसमें से सैलरी थी टोटल आपकी, दोनों की सैलरी देख लीजिए वन फोर्टी फाइव हो रही है, और एक्स का कमीशन हमने कैलकुलेट कर लिया था सत्ताईस पाँच सौ, वाई का नहीं पता, तो इसीलिए ये कौन सा केस हो गया, आफ्टर चार्जिंग। तो afterchargingcommission, तो इसलिए देखिए फोर लाख ट्वेंटी में से सैलरी माइनस कर दीजिए, एक्स का कमीशन माइनस कर दीजिए, तो ये बचेगा profit two lakh forty seven five hundred. अभी इसमें से वाई का कमीशन भी माइनस करना था, लेकिन वो तो हमें पता नहीं है, तो वो कमीशन ऑलरेडी इसमें इंक्लूडेड है, तो इसका मतलब ये आफ्टर चार्जिंग का केस है। तो दूसरा तरीका ये समझने का, अगर साफ-साफ नहीं लिखा है तो आप इस तरीके से समझिएगा। तो वाइज कमीशन ब्रैकेट में लिख दीजिए आफ्टर चार्जिंग, और आफ्टर चार्जिंग में फॉर्मूला होता है net profit into rate upon hundred plus rate. तो नेट प्रॉफिट तो ये वाला लेंगे, सैलरी और कमीशन माइनस करने के बाद जो आया था two lakh forty seven five hundred into rate of commission ten है, तो हंड्रेड प्लस टेन, तो सॉल्व कीजिएगा तो टेन अपॉन वन टेन कीजिए तो बाईस हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। ये आपका वाई का कमीशन होगा। ठीक है, तो वाई का कमीशन देखिए इस तरीके से कैलकुलेट करना था, नेट प्रॉफिट में से टोटल सैलरी और एक्स का कमीशन माइनस करेंगे, बाकी जो बचेगा वो आफ्टर चार्जिंग केस है, क्योंकि, अ, वाई का कमीशन हम माइनस नहीं कर सकते, हमें पता ही नहीं है, हम वही तो कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ऐसी कंडीशन में आफ्टर चार्जिंग का, अ, कमीशन केस माना जाएगा। तो इस केस में फॉर्मूला लिखेंगे net profit into rate upon hundred plus rate, और सॉल्व कीजिएगा तो आपके पास बाईस हज़ार पाँच सौ यहाँ पे कमीशन आ जाएगा। तो वाई के सामने लिख देंगे यहाँ पे <coughs> to commission Y is capital account बाईस हज़ार पाँच सौ। टोटल कीजिए सत्ताईस पाँच सौ एक्स का कमीशन है, बाईस पाँच सौ वाई का, टोटल हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड। और बाकी जो प्रॉफिट बचता है वो पार्टनर्स में हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो देखिए फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड में से माइनस कीजिए one lakh forty five thousand total salary है और टोटल कमीशन है फिफ्टी थाउजेंड, इन दोनों को माइनस करेंगे, four lakh twenty thousand minus one forty five thousand minus fifty thousand, तो दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये आएगा।
ये आपका डिविजिबल प्रॉफिट है, ये दोनों पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो देखिए क्या रेशो दे रखा है इनके बीच में, आ, कुछ नहीं बोला तो इक्वल बांट देंगे, वन रेशो वन। तो to profit transfer to X capital account, Y's capital account. तो रेशो नहीं दे रखा तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, तो one lakh twelve thousand five hundred X का आ जाएगा, one lakh twelve thousand five hundred Y का आ जाएगा, बराबर बांट दीजिएगा दोनों में। तो देखिए यहाँ पे ये कमीशन वाला क्वेश्चन लास्ट था हमारा। तो WORKSHEET नंबर टू हमारी कंप्लीट हो गई है। तो अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, तो देखिए जितनी भी maximum question profit and loss appropriation partners capital से रिलेटेड बनते हैं वो सारे क्वेश्चंस हमने इन दोनों वर्कशीट्स में कवर करवा दिए हैं और पार्ट्स में लेक्चर को डिवाइड किया गया है। तो और डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का जो ये WORKSHEET वन या टू दोनों हैं तो दोनों के लिंक भी दे रखे हैं हमने डिस्क्रिप्शन में। फिर भी किसी क्वेश्चन में आपको लगता है कि ये क्वेश्चन दोबारा करवाना चाहिए या फिर कोई क्वेश्चन आपको दोबारा समझ नहीं आया है तो उसको हम दोबारा से भी करवा सकते हैं, ठीक है, उसका अलग से हम एक लेक्चर बना लेंगे। और अब जो नेक्स्ट टॉपिक हम करवाएँगे वो पास्ट एडजस्टमेंट होगा, ठीक है। पास्ट एडजस्टमेंट में काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम आती है तो उसको काफ़ी इजी वे में हम करवाएँगे और जितने मैक्सिमम क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे हम नेक्स्ट WORKSHEET पास्ट एडजस्टमेंट की जो बनाएँगे उसमें करवाएँगे। तो उम्मीद करते हैं आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। सारे क्वेश्चंस देखिए, ग्यारह क्वेश्चन WORKSHEET वन में थे और सिक्सटीन क्वेश्चन WORKSHEET टू में, तो टोटल आपके सत्ताईस क्वेश्चन होते हैं। तो सत्ताईस क्वेश्चन काफ़ी हैं यहाँ पे profit and loss appropriation के जो मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ आती हैं वो सारे क्वेश्चन हमने इसमें कवर किए हैं, कोशिश पूरी की है। फिर भी अभी को-, कोई क्वेश्चंस अगर बच गए होंगे तो हम आगे एक लेक्चर और बना देंगे, उसमें करवा देंगे। तो अभी हम फ़िलहाल के लिए नेक्स्ट लेक्चर जो बनाएँगे वो पास्ट एडजस्टमेंट पे बनाएँगे, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं तक रहेगा, धन्यवाद।